Students, welcome in the online classes of DAV school. As you know, in the class 6th G Science, we are on revision of chapter first. Today we are on page number 6, abiotic components. Abiotic components के बारे में हम जानेंगे। और फर्स्ट अबायोटिक कंपोनेंट हमने पहले भी पढ़ा था, जो, जिसमें क्या क्या आएगा, वाटर। वाटर के बारे में आप सभी जानते हैं कितना ज़रूरी है ड्रिंकिंग के लिए। इसकी एक, इस पैराग्राफ की रीडिंग कर लेंगे आप, बिल्कुल सिंपल है। Okay, now we have rain water harvesting. Rain water harvesting क्या होता है? पानी जो है, वर्षा जल जो है, उसको हार्वेस्ट करना, उसको इकट्ठा करना। ठीक है, किस तरह से करेंगे तो देखिए, जो टंक हमारी छतें हैं, सॉरी छत है हमारे घरों की, उस पर पानी जो है बहकर कहाँ चला जाएगा, नालियों के द्वारा उसको एक टंक, टैंक बनाकर उसमें इकट्ठा कर लेंगे। ठीक है, इस तरह से रेन वाटर हार्वेस्टिंग होगा। ओके, रेन वाटर हार्वेस्टिंग से क्या होता है, रेन के वाटर को इकट्ठा करके ऐसे जो बहता हुआ जल है वो भी इस तरह से टैंक बनाकर इस तरह से इकट्ठा किया जा सकता है। और उससे क्या है, पानी जो है भूमिगत हो जाएगा, भूमि में चला जाएगा। और वहाँ उसमें क्या होगा कि जो भूमि में जल की कमी हो गई है एक तो वो पूरी हो जाएगी, दूसरा टैंक में जो हमने पानी इकट्ठा किया है उसको हम दोबारा रीयूज कर सकते हैं। आप इसकी पूरी रीडिंग कर लें, कोई प्रॉब्लम आए तो पूछें। ठीक है, इसमें इतना सा ही है बस रेन वाटर हार्वेस्टिंग के अंदर। जो शहरों में कमी होती है पानी की, उसको भी दूर किया जा सकता है। Next we have air. Air को आपको हमने पहले भी पढ़ा है। एयर क्या है, एक हमारा मिक्सचर है। क्या है, मिक्सचर है। उसमें बहुत सारी गैसेज होती हैं, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये मेन गैसेज हैं। ठीक है, फोटोसिंथेसिस, कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ करके फोटोसिंथेसिस होती है, रिलीज होती है ऑक्सीजन, ये सारा क्या है, एयर से रिलेटेड है। एयर जो है आपको पता है हमारे शरीर के लिए कितनी ज़रूरी है। Now light, light natural light is provided us to by sun. Sun जो है मेन सोर्स है लाइट का। Moon also provide us light but reflect the sunlight. Sunlight को रिफ्लेक्ट करता है मून, मून की अपनी कोई लाइट नहीं होती। ठीक है, तो बहुत सारे पेड़ पौधे जो हैं वो भी सूर्य के जैसे मॉर्निंग ग्लोरी है, वो सूर्य उगता है तो वो खिल जाता है, अदरवाइज़ शाम के टाइम पे वो खिलता नहीं है। The sunflower always faces to sun. Sunflower जो है सन की तरफ उसका फेस रहता है, इसलिए उसको सनफ्लावर बोलते हैं। ठीक है, और मॉर्निंग में उसका फेस ईस्ट की तरफ और धीरे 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 घूमकर जहाँ जहाँ सूरज जाएगा उसकी तरफ वो ही उसका फेस रहता है। लास्ट में वेस्ट की तरफ जब सूर्य सनसेट हो जाता है तो वो वेस्ट में उसका उस टाइम पे मुंह होता है। ओके, ये सारा था हमारा लाइट के बारे में। Now we have temperature. Temperature के बारे में पढ़ेंगे। टेम्परेचर क्या है हमारा? किसी भी temperature at a place in indicative the degree of hotness और कोल्डनेस, हॉटनेस कितनी है, कोल्डनेस कितनी है, ये सारा बताने के लिए एक डिवाइस के साथ मेजर करते हैं, थर्मोमीटर के साथ टेम्परेचर को, तो ठीक है, जिससे कि पता लगता है। हमारे भी जब फीवर वगैरह हो जाता है तो हम किससे, थर्मोमीटर से ये मापते हैं। इसमें एक मेन पॉइंट है बुफेलोज, ये क्वेश्चन भी है हमारा, buffaloes cooling them cooling themselves in water. Water में क्यों? एक तो उनका कलर ब्लैक होता है इसलिए वो ज़्यादा हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, और दूसरा उनके अंदर एफिशिएंट स्वेट ग्लैंड्स, पूर्ण मात्रा में स्वेट ग्लैंड्स नहीं होते, इसलिए भी बफेलोज जो हैं उनको ज़्यादा गर्मी लगती है और वो क्या है, पोन्ड्स में अपने आप को ठंडा करते हैं। आगे थोड़ा रीडिंग लेंगे इसकी। नेक्स्ट, इसके बाद छोटा सा हमारा टॉपिक है सोयल, मिट्टी जो है, मिट्टी जो है सभी जीवों के लिए घर प्रोवाइड करवा करवाती है, ठीक है, अबायोटिक कंपोनेंट है, ठीक है, ये इसकी सोयल है हमारा। Next we have interaction in environment. Interaction in environment में क्या है, एक दूसरे से किस तरह से जुड़े हुए हैं एनवायरनमेंट के प्राणी जो हैं। जैसे घास है, घास प्रोड्यूसर हो गया, डियर ने, हिरण ने खाया, प्राइमरी कंज्यूमर हो गया, डियर को लॉइन ने खा लिया, ठीक है, ये हमारी फूड चेन बनेगी। क्या बनेगी? Food chain. ऐसे ही फूड वेब है, बहुत सारी चेन्स उसके अंदर होंगी। आप ये पूरी एक्टिविटी रीड करेंगे और इसको बनाएंगे। आज यहीं तक पढ़ना है। फर्स्ट लेसन के रिवीजन हमारी चल रही है, इसको रीड कर लें, अगर प्रॉब्लम है तो पूछ लें। Okay, thank you.